नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मोबाइल न्यूस चानल मेटू टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका बुलेटन के शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से बीजेपी पर जम कर बर्से सिद्धू कहा मेरे लिए पंजाब सबसे उपर मोदी लेहर ने विरोधियों के साथ मुझे भी टुगो दिया भावी रणनीती पन नहीं खोले पते आमादी पार्टी ने पीम मोदी के खिलाब खोला मोर्चा पार्टी प्रवक्ता अशुतोष ने पीम को बताया गंदी राजमीति का सर्वसर्वा कहा चाहे तो केजरिवाल को कर ले अरेस्ट जेल जाने से बच्चे सल्मान खान, काला हिरन और चिंकारा शिकार मामले में हाई कोट से बरी विश्णोई समाज सुप्रीम कोट में पैसले कोट देगा चिनौपी रियो अलम्पिक में भारतिय उमीदों को एक और बड़ा जटका, नर्सिंख के रूमेट संदीब भी डोक्स टेस्ट में पेल, बचाव में सामने आया भारतिय खुश्टी महसंद, पहलवानों ने की CBI जाँच की माँ और सावन के पहले सोमवार पार्स श्रिवालियों में उम्डा आस्था का जनसलाव, उजेन में महकाल की खुई भस्म आर्थी, वारनसी के बाबा काशी विश्वनात मंदर में बंबं भोले की गूच दिल्ले के जंतरमंतर प्रदेश भार में हो रहे दलितों के अत्यच्वार को लेकर दल शोषित मुक्त मंच ने धर्ना दिया, धर्ना में लेफ्ट नेता व्रिंदा का रात भी शामिल हुई, उन्होंने कहा कि पेम मोदी ने इस मामले पर चुपी साथ रखी है, साथ यूप भी बीजेपी के पूर्ड प्रदेश उपाध्यक्ष दयाशंकर पर कारवाई की मांग की कमजोर करें इसलिए दुड़ां जितने भी वो पहती स्लोगे दोरती हैं, सब को ग्रिफ्तार करना जाहिए, और फास्टर पोर्ट में इस पूर्ट में इस पूर्ड जो कानून भी किया थे हैं, मुत्रप्रदेश में भी सियासत गर्माई हुई है, पुर्पुमंत्री माया मायवथी जी को लेकर उत्तरप्रदेश के मुत्रप्रदेश के मुत्रप्रदेश के जो टिफणी थी, इसके बावजी दोनों तरफ से बात की जारी है, कि महिलाओं के सम्मान में कमी आई है, आपने यहां भी अपनी स्पीच में इस चीज का जितन किया था, देखिए मायव मुख्यमंची के साथ इस प्रकार शब्द इस्तमाल करना स्मश्ट होता है कि कोई भी महिला, कोई भी महिला अपने को सुरक्षित नहीं मैसूस करते हैं, जब मुख्यमंची पूर मुख्यमंची के साथ, अभी यह लोग जो डाइवर्ट करने का प्रयास कर रहे हैं, यह बि बीजे पे उसको पेश कर रहे हैं, और क्यों ने पुलीस के सामने वो पेश हो रहा है, यह मुख्यमंची जोदपूर में चुंकारा शुकार मामले में बॉलिवुद अभी नेता सल्मान खान के लिए सुमवार का दिन बेहत खास साबित हुआ, हाई कोट ने मामले की सुनव जड़ा उठा कर बच जाते हैं, लोगों से बात की हमारे समवादाता निशांत कुमार राइने पूरी तर से कंड़न करते हैं, इसको अपिल करने के मैं गवर्नमेंट से डिमेंड करता हूँ ये पैसे राइसो वाले कितने भी बड़े खिसे करें तो भी उन्हों भार आ रहें, ये पूरी जन्यता को दुख दिखाने की बावना है, जिसलिए हम कहते हैं कि सबी जन्यता को येकी रूल एंड रेगलेशन रहना चाहिए, खिसी भी हालत में सबको भी येकी शिक्षा र आवन रहता है, इसको हम सब कंटन कर रहें परता है, एक क्राइम करें तो सो ब्लक पनिश्मेंट हो ना, इस इनमे आक्टर रहें दो, कोन भी रहें दो, ये सो टोटल की जिस्टिस टोटली एक्वेल है थे हिंकि मेरा मतलब है उन्हों इतना हाडवार करके वाहरा। काम कर रहा हुआ, तैसंसे के बच्चों के लिए धरने के लिएं फ्िचर के लिए लग रह और देश क क उननतीके कर रहा और थेश का बच् dwपाष्च ऑप सबस्क्राइब वार्श के लिए वह करेक्ट है उनको पनिश्मेंट नहीं दिये तो भी यह क्योंकि आईसे लोग जो भी अपना देश के लिए उनका जो भी हाड़ वर करके कमाएं सो पाई से देश के लिए लगा रहा है देश के उननती के लिए लगा रहा है देश के गरीबों के लिए लगा रहा है तो यह लोगंको punishment नहीं देना चाहे मेरे क्याल से भारतिया कुष्टी महसंख खुलकर नरसिंग यादव और संदीप यादव के बचाव में खुलकर सामने आ गया है भारतिया कुष्टी महसंख के अध्यक्ष बीबी सरन ने एक प्रेस कॉंफरेंस में कहा कि डोप टेस्ट में पॉजिटिव पाए गए दोनों खिलाडियों के साथ बड़ी साजिश हुई है डोप टेस्ट में फेल होने के बाद दोनों पहलवानोंने सच्चा ही सामने लाने के लिए सीबी आई जाच की मांग की है बीबी सरा ने कहा कि 6 जून को नरसिंग को स्पेन ट्रेनिंग करने जाना था सूतरों से मिली जानकारी के मताबिक सोनिपत साई सेंटर में 5 जून को खाने में छोका लगाते समय एक शक्स ने कुछ ऐसा पदार्थ डाला जुसकी वज़ा से दोनों पहलवानों का टेस्ट पॉजिटिव पाया गया है नरसिंग उन खिलाडियों में शामिल है जोने पदक का प्रबल दावेदार माना जा रहा है खबरों के सफर में फिलहाल उतना ही देश दुनिया की पलपल की खबरों को हम आप तक पहुंचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मुबाइल पॉन के माध्यम से ताज उतरीन खबरों के लिए जुड़ रही में ट्रु टीवी से नमस्कार